नौवें दिन की क्रोनोलॉजी समझने की जरूरत है। हमारे देश के एक बड़े व्यक्ति हैं जो हमेशा बार बार लोगों को बोलते रहते हैं, जरा क्रोनोलॉजी समझिए। तो मैं आज कहना चाहता हूं, जरा क्रोनोलॉजी समझिए। ग्यारह तारीख को, जनवरी ग्यारह तारीख को हमारे दो विधायक शिवमणि बरुआ और राणा गोस्वामी, जो बोर्दोवा सत्र या बोर्दोवा थान के सत्राधिकार हैं, उनसे मिले और उन्होंने उनसे कहा कि बाईस तारीख को राहुल जी और Bharat Jodo Nyay Yatra नौगांव से निकल रहा है और राहुल जी चाहते हैं कि वो कुछ पांच दस मिनट ये जो बोर्दोवा थान है, पवित्र स्थान है, श्री श्री शंकर देव का जन्म स्थल है, एक बहुत महत्वपूर्ण धार्मिक गुरु रहे हैं हमारे शंकर देव जी, सांस्कृतिक शख्सियत रहे हैं, समाज सुधारक रहे हैं और आज भी हम करोड़ों लोगों के लिए प्रेरणा के स्रोत हैं। और जो उन्होंने सिखाया है आज भी और और भी महत्व रखता है आज के दिनों में। तो राहुल जी की ये जो गुजारिश थी उन्होंने सत्राधिकार तक पहुंचाया और उसी दिन ग्यारह तारीख को हम ये मानकर चल रहे थे कि हम बाईस तारीख को करीब आठ बजे को राहुल जी बोर्दोवा थान जाएंगे। कोई आपत्ति नहीं जताई गई। ग्यारह तारीख को हमें कहा गया आपका स्वागत है। उसके कुछ ही दिन बाद हमारे जो सांसद हैं, जिसके संसदीय क्षेत्र में बोर्दोवा थान पड़ता है, गौरव गोगोई जी, उन्होंने भी सत्राधिकार से मुलाकात की। उन्होंने भी कहा कि राहुल जी यहाँ आना चाहते हैं, लंबे समय के लिए नहीं, बस पांच दस मिनट के लिए नमन करना चाहते हैं, श्रद्धांजलि अर्पित करना चाहते हैं। और तब भी सत्राधिकार ने गौरव गोगोई जी को कहा राहुल जी का स्वागत। ये कुछ ही दिन बाद, ग्यारह दिन, ग्यारह तारीख के बाद, तो तेरह तारीख को, सॉरी, हाँ उन्नीस तारीख को, हाँ मैं आ रहा था अभी, उन्नीस तारीख को गौरव गोगोई जी सत्राधिकार से मिले।
दो दो दिन पहले सर, दो दिन पहले मिला मैं उनसे। दो दिन पहले, भी उन्नीस तारीख को, उन्नीस उन्नीस बीस बीस तारीख को, दो दिन पहले, बीस तारीख
बीस तारीख बीस तारीख शाम को असम के मुख्यमंत्री बयान देते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर गड़बड़ हो सकती है, इसको ध्यान में रखते हुए असम की सरकार ने यह तय किया है कि राहुल जी बाईस तारीख को आठ बजे बोर्दोवा थान नहीं जा सकते, पर तीन बजे के बाद जा सकते।
फिर मिला।
ये बीस तारीख शाम को हुआ।
इक्कीस तारीख सुबह साढ़े ग्यारह बजे, इक्कीस तारीख को साढ़े ग्यारह बजे सत्राधिकार से एक बयान आया कि बोर्दोवा थान की जो मैनेजमेंट समिति है उन्होंने ये निर्णय लिया है कि लॉ एंड ऑर्डर गड़बड़ी होने के कारण जो गुंजाइश है लॉ एंड ऑर्डर व्यवस्था गड़बड़ी हो जाएगी, तो राहुल जी सुबह ना आए पर तीन बजे के बाद आए। यानी कि सत्राधिकार ने वही दोहराया जो एक दिन पहले मुख्यमंत्री ने घोषणा कर दी थी। तो आज सुबह करीब आठ बीस तक राहुल जी वहां पहुंचे। सत्रह किलोमीटर पहले ही बैरिकेड लगाया गया था, हम जा नहीं पाए। हमने बार बार निवेदन किया सुरक्षा अधिकारियों से, एस पी से और जो अफसर वहां मौजूद थे, और हमने ये भी कहा कि हमारे जो सांसद हैं जिनके संसदीय क्षेत्र में ये बोर्दोवा थान पड़ता है और हमारे जो विधायिका है शिवमणि बरुआ, उनको तो जाने दीजिए। वो भी नहीं मंजूर हुआ, पर बातचीत चली और आधे घंटे के बाद कुछ बातचीत हुई होगी। उन्होंने गुवाहाटी को फोन किया होगा, गुवाहाटी ने दिल्ली को फोन किया होगा और दिल्ली से अनुमति आई होगी कि ठीक है राहुल जी को मत छोड़िएगा, पर गौरव गोगोई जो लोकल सांसद हैं और शिवमणि बरुआ जो लोक, लोकल विधायिका है उनको जाना चाहिए। तो गौरव जी आपको बताएंगे थान में क्या बातचीत हुई, पर यह बिल्कुल साफ हो गया है कि ये एक उनकी रणनीति हमेशा रही है कि राहुल जी को यहां न आने दिया जाए। क्यों, मैं नहीं बता सकता हूं, आप लोग सब जानते हैं आज का दिन क्या हो रहा है। सारे चैनल, सारे अखबार, सारे खबर, सारे एजेंसियां सिर्फ एक ही विषय पर फोकस कर रहे हैं। हो सकता है हमारे अहंकाचार्य नहीं चाहते हैं कि और किसी विषय पर देश की निगाहें हों और इसलिए उन्होंने ये निर्णय लिया है। पर हम दो घंटे तक उस बैरिकेड के पास हम बैठे रहे, राहुल जी बैठे रहे, अलग अलग लोगों से बातचीत की, छोटे छोटे लड़के लड़कियां उनसे मुलाकात की, वहां महिलाएं भी थी, उन्होंने भजन गाया।
रघुपति राघव राजा राम का। और दो घंटे बाद जब गौरव जी और शिवमणि बरुआ जी वापस लौट आए बोरदोवा थान से, तब हम वहां से निकले। उसका ये नतीजा हुआ कि आज सुबह का जो कार्यक्रम था, आज सुबह का जो प्लान था हमारा, हम उसको पूरा नहीं कर पाए। Bharat Jodo Nyay Yatra फिर से दो बजे शुरू होगा। जो प्लान हमने बनाया था, जो कार्यक्रम के अनुसार ही शुरू होगा। पर मैं खेद प्रकट करता हूं हमारे पार्टी की ओर से कि आज सुबह का कार्यक्रम हम पूरा नहीं कर पाए। अगर कार्यक्रम के मुताबिक राहुल जी को दस मिनट की अनुमति दी जाती, वो आठ बजे से लेकर सवा आठ तक वहां रहते या आठ पंद्रह से लेकर साढ़े आठ तक वहां रहते, तो कार्यक्रम अपने आप चलते रहता। दो घंटे तक हम वहां बैठे रहे। गौरव जी और शिवमणि जी दोनों वहां गए, वापस आए और तभी हम उठकर यहाँ कैंप साइट आए। तो मैं कहना चाहता हूं, ये कोई लास्ट मिनट निर्णय था, नहीं था। इसमें कोई राजनीतिक मकसद नहीं था, कोई चुनावी मकसद नहीं था। हम नौगांव जिले में, हमें पहले से पता था कि बाईस तारीख को हम नौगांव जिले में होंगे और हम नौगांव जिले में आए हैं और बोरदोवा थान हम नहीं जाएंगे। अगर हम नहीं जा गए होते तो हमारी आलोचना होती कि आप यहाँ आए हैं और इतना भी कष्ट नहीं कर रहे हैं कि शंकरदेव जी, गुरुदेव जी की जन्म स्थान पर, पवित्र जन्म स्थान पर आप नहीं जा पा रहे हैं। इसीलिए ग्यारह तारीख से हमारे मन में ये था कि बाईस तारीख को दस पंद्रह मिनट के लिए राहुल जी यहाँ जाएंगे। हमने यहाँ तक कहा आज सुबह कि ठीक है, और किसी को जाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ राहुल जी जाए और वो भी सुरक्षा कर्मियों के गाड़ी में जाए, पुलिस व्हीकल में जाए। वो भी मंजूर नहीं था उनको, क्योंकि उनका मकसद एक ही था, राहुल जी को वहां नहीं जाना है। तो मुझे कुछ तो खुशी हुई कि अंत में हम उनको विश्वास दिला पाए कि हमारे लोकतंत्र प्रणाली जो है, अगर हमारे जो लोकल सांसद हैं, अगर हमारे लोकल एम एल ए को नहीं वहां जाने नहीं दिया होता तो बिल्कुल हमारे लोकतंत्र पर एक आक्रमण होता। ऐसे तो लोकतंत्र पर रोज आक्रमण होते रहता है, पर आज एक और विशेष आक्रमण होता कि इनको बोरदोवा थान जाने से रोका गया है। और ये सांसद है, यहाँ के सांसद है, यहाँ के विधायक है, अगर वो नहीं चल पाते बिना किसी पाबंदी के तो ये लोकतंत्र क्या है, इसका मायने क्या है। तो Bharat Jodo Nyay Yatra फिर से दो बजे शुरू होगा। कल सुबह बिल्कुल Assam और Meghalaya के सीमा पर University of Science Technology and Medicine, हाँ Meghalaya, sorry University of Science and Technology Meghalaya U S T M, जो बिल्कुल बॉर्डर पर है, Meghalaya में है, पर बिल्कुल अगर आप बाहर खड़े होंगे तो आपको असम दिखेगा, यहाँ देखोगे तो Meghalaya दिखेगा।
Meghalaya University of Science and Technology.
वहाँ राहुल जी की मुलाकात करीब हजार, दो हजार, तीन हजार ऑडिटोरियम में युवकों से होगा। वो रोजगार के विषयों पर, युवा न्याय के विषयों पर वो बातचीत करेंगे और उसके बाद हमारा जो कार्यक्रम है उसके बारे में हमारे पी सी सी अध्यक्ष और हमारे जो प्रभारी हैं जितेंद्र सिंह जी आपको बताएंगे।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।